इस वीडियो में हम देखेंगे फ्रीडम सैनिटरी नापकिन्स का एक डेमो और वेरिफाई करेंगे कि फ्रीडम सैनिटरी नापकिन्स कितने बढ़िया तरीके से फ्लूड या ब्लड को एब्जॉब कर सकता है जिससे कि मेंसिस के इन दिनों में फीमिल्स को बहुत अच्छा क कमफर्ड प्रोवाइड हो सकता है तो इस डेमो के लिए हम ले रहे हैं मार्किट का एक सैनिटरी नापकिन्स और ये है हमारा फ्रीडम सैनिटरी नापकिन्स में हम 50 ml रंगीन पानी डालेंगे और देखते हैं कि कौन सा नापकिन जादा अच्छे तरीके से फ्लूड को एब के सैनिटरी नापकिन के ऊपर ये डालता हूं सो आप देखेंगे कि जैसे जैसे मैं इसको डाल रहा हूं इट टेक्स ए सेकंड बिफोर इट गोज इंसाइड दे नापकिन और अब इसकी एब्सॉप्शन बहुत स्लो हो चुकी है आप देख रहे हैं कि पानी अब अंदर औ इसूस करती होंगी वो फीमेल्स मेंसिस के दिनों में जब वो कुछ ऐसे नापकिन्स यूज करती हैं ड्राइनेस मिंटेन नहीं हो सकती और अगर ड्राइनस मिंटेन नहीं है तो हाईजीन भी मिंटेन नहीं रहेगा अब हम डालेंगे यही फ्लूड तक्रीबन 50 से मिल मोद मोदी क्या फ्रीडम सेंटरी नापकिन्स में है एट लेयर्स ऑफ अब्सॉप्शन और प्रोटेक्शन यह बहुत आसानी से फ्लूड को एब्सॉप कर लेता है ट्राइनस मिंटेन रखता है आप देख रहे हैं कि कितना इजली यह सारा पानी इसके अंदर जा चुका है इन फाक्ट पचास एमिल क्यों थोड़ा सा और पानी डालते हैं बिकॉज यह कोई आम नपकिन नहीं है यह मौदी क्या का फ्रीडम सेंटरी नापकिन इसमें मैं 25-30 एमिल रंगीन पानी इन फाक्ट मैंने 30 एमिल से भी जादा रंगीन पानी और भरा है और यह सारा मैं इस अलए वाटर और इन फाक्ट एक और फरक आप देखें कि हमने मार्केट के कॉम्पेटिशन नापकिन में पहले डाला इसके पास जादा समय रहा फ्लूड को एब्सॉप करने के लिए लेकिन फ्रीडम सेंटरी नापकिन में हमने पानी बाद में डाला तो इसके पास बहुत कम समयरा फ्लूड को एब्सॉप करने के लिए लेकिन अब हम वेरिफाई करेंगे कि इन में से किस नापकिन की एब्सॉप्शन पावर जादा है तो यह देखने के लिए हम लेंगे दो टिशू पेपर्स और यह टिशू पेपर्स हम इन नापकिन के उपर रख देंगे और इक्वल फॉर्स के साथ हम इसको प्रेस करते हैं देखते हैं क्या होता है तो मैं इक्वल फॉर्स दे रहा हूं दोनों नापकिन के उपर और आईए अब हम टिशू पेपर उठा के देखते हैं कि क्या फर्क है जो मार्केट का सैनिटरी नापकिन है उसके उपर टिशू पे नहीं किया आप देख रहे हैं tissue paper एकदम गीला है in fact मेरा हाथ भी एकदम गीला हो चुका है लेकिन अगर हम देखें इस tissue paper को जो हमने प्रेस किया था मौदी किया freedom sanitary napkin पे वो एक दम सूखा है एक दम dry है जो कि यह दिखाता है कि freedom sanitary napkin ने कितने बढ़िया तरीके से 80 ml fluid को absorb किया और अगर मैं इसके उपर अपना हाथ दुबारा प्रेस करूँ तो कुछ भी पानी मेरे हाथ के उपर नहीं आ रहा सो हेवी ब्लड लॉस के दिनों में भी freedom sanitary napkin absorption बहुत बढ़िया तरीके से करता है fluid की dryness को maintain रखता है और hygiene को maintain रखता है और मेरे हिसाब से freedom sanitary napkins को promote करना हम सब की social responsibility भी है Thank you so much